दोस्तों, आज का हमारा जो डिस्कशन है वो ऑस्ट्रेलिया के ऊपर है। हम जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया जो है वो विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। अब ऑस्ट्रेलिया का जो सबसे ऊँचा पॉइंट है, इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है वो है माउंट कोसियुस्को, जिसकी ऊंचाई जो है समुद्र तल से 2234 मीटर है। और इसका जो लोएस्ट पॉइंट है वो है आयर झील। उसकी अगर हम ये समुद्र तल से नीचे है, जिसकी समुद्र तल से गहराई बोलते हैं तो पंद्रह दशमलव आठ मीटर है। तो कभी भी हम किसी महाद्वीप के बारे में जब बात करते हैं तो पहले तो हम दो चीज़ों के ऊपर डिस्कस करते हैं कि उसका हाईएस्ट पॉइंट कितना है और वहाँ पर उसका लोएस्ट पॉइंट कितना है। तो ये हमने बात कर ली है। अब हम राजनीतिक दृष्टि से ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ये एक महाद्वीप है, लेकिन हम भौगोलिक रूप से बात करें तो इसमें पंद्रह देश हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब हम जानते हैं कि ये जो ऑस्ट्रेलिया है वो पूरी पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और जो मर मकर रेखा है वो ऑस्ट्रेलिया को दो भाग में डिवाइड करती है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को दो भाग में डिवाइड करती है या इसके बीच में से होकर गुजरती है। इसका इम्पोर्टेंट जानवर जो है, ये पशु है, वो कंगारू है और कीवी है। कीवी जो कि न्यूजीलैंड का फेम, न्यूजीलैंड का महत्वपूर्ण पशु है। इसमें जो प्रमुख नदी है, बेसिन है, वो मर्रे डार्लिंग है। आप देखेंगे कि ये जो है, इसके पूर्वी, पूर्व, पूर्वी साइड में देखेंगे आपको ये नदी बेसिन मिलेगा। और ये इतना इम्पोर्टेंट है ये नदी बेसिन कि इसकी ऑस्ट्रेलिया की जो मैक्सिमम पॉपुलेशन की जो डेंसिटी है वो इसी क्षेत्र के आसपास आपको मिलती है। एक चीज़ हम जानते हैं ऑलरेडी कि ऑस्ट्रेलिया का जो मैक्सिमम भाग है वो क्या है, वो मरुस्थली भाग है, इसीलिए इसको प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट नाम है, कई बार पूछा जाता है कि प्यासी भूमि का महाद्वीप किसे कहा जाता है, तो वो ऑस्ट्रेलिया कहा जाता है, क्योंकि यहाँ का मैक्सिमम भाग क्या है, मरुस्थली है। पूरे विश्व में ऑस्ट्रेलिया ही एक ऐसा देश है जो पूरे महाद्वीप में फैला हुआ है, इसलिए इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा कहते हैं। इसकी जो खोज है वो एक अंग्रेज नाविक थे captain James Cook. Captain James Cook ने 1770 में की थी। अगर हम इस महाद्वीप का थोड़ा सा भौगोलिक विस्तार देखें कि किस किस डिग्री के अंतर्गत आता है तो देखते हैं। तो ये महाद्वीप जो है टेन डिग्री साउथ से टेन डिग्री साउथ लैटिट्यूड से forty three degree south latitude तक जाता है। और यदि इसकी हम और लॉन्गिट्यूडनल बात करें तो 113 डिग्री ईस्टर्न लॉन्गिट्यूड से 153 डिग्री ईस्टर्न लॉन्गिट्यूड तक के मध्य में ये स्थित है। तो मैंने आपको बताया कि मकर रेखा जो है इस महाद्वीप को दो भागों में बांटती है या इसके मध्य से गुजरती है। इसका जो क्षेत्रफल है वो लगभग भारत से दो गुना है। इसके पूर्व में हम अगर बात करें तो हमको प्रशांत महासागर दिखता है और इसके अगर हम पश्चिम में बात करें तो हिंद महासागर दिखेगा।
इसके दक्षिण में यानी कि हिंद महासागर स्थित है। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और इसके जो आसपास के जो द्वीप हैं, उनको मिलाकर ओशिनिया कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है, वो कैनबरा है, जो कि न्यू साउथ वेल्स राज्य में स्थित है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी जो है कैनबरा है और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और उसके आसपास के जो भी क्षेत्र हैं, उनको ओशिनिया कहा जाता है है ना? अब बात आती है कि जो ऑस्ट्रेलिया देश में शामिल कुछ राज्य और उनकी राजधानियाँ। अगर आप पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की बात करें, एक राज्य है जिसको पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया बोला जाता है मतलब ऑस्ट्रेलिया भी अलग अलग राज्यों में बटा हुआ है तो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है वो है पर्थ। मैंने आपको जैसे बताया कि ये जितने भी राज्य, जितने भी ऑस्ट्रेलिया के फ़ेमस सिटीज़ हैं, वो इसके पूरे तटों पर स्थित है। तो पर्थ भी इसके तट पर स्थित है। ये पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया नाम से ही पता चल रहा है कि ये वेस्टर्न साइड में होगा। उत्तरी क्षेत्र में आए, उत्तरी क्षेत्र जो है उसमें उसकी राजधानी डर्बिन है। दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया उसकी राजधानी एडिलेड है और जो क्वींसलैंड आता है उसकी राजधानी ब्रिस्बेन है, ब्रिस्बेन। न्यू साउथ वेल्स जिसकी राजधानी सिडनी है। मैंने आपको बताया सिडनी बहुत इंपॉर्टेंट बंदरगाह है, ये न्यू साउथ वेल्स राज्य में आता है। और विक्टोरिया जो कि इसकी राजधानी मेलबोर्न है। ये सब फेमस सिटीज़ हैं, हम ऑलरेडी इनके बारे में जानते हैं। और केंद्र शासित राज्य में बात करें तो दो केंद्र शासित राज्य आते हैं, एक तो कैनबरा जिसकी राजधानी कैनबरा ही है और जो कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, और एक है तस्मानिया जिसकी राजधानी होबार्ट है। हम ऑलरेडी एक चीज़ और इम्पोर्टेंट चीज़ कि ऑस्ट्रेलिया और जो तस्मानिया है इनके बीच में से एक स्ट्रेट गुजरती है जिसको बास स्ट्रेट कहा जाता है, बास बास स्ट्रेट। ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अब बात करते हैं पर्वतों के बारे में, तो पर्वत में सबसे इम्पोर्टेंट पर्वत जो है वो है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के समांतर फैला हुआ है। और जो मैंने आपको बताया था कि जो इम्पोर्टेंट नदी है इसकी Murray and Darling, Murray and Darling जो इसकी इम्पोर्टेंट नदियाँ हैं, ये दोनों ही नदियाँ जो हैं वो न्यू साउथ वेल्स से, न्यू साउथ वेल्स से ये इस ग्रेट डिवाइडिंग रेंज से ही निकलती हैं। न्यू साउथ वेल्स से, न्यू साउथ वेल्स में इस ग्रेट डिवाइडिंग रेंज से ही निकलती है और दक्षिण पश्चिम में बहती हुई दक्षिण, दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया में हिंद महासागर में गिरती। और दूसरा जो पर्वत पर्वत है, सॉरी पहले इसी के बारे में बात करते हैं। तो मैंने आपको बताया कि जो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज जो है ये पर्वत ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के समांतर फैला हुआ है। इसका जो विस्तार है वो उत्तर में अगर हम यानी नॉर्थ में हम देखें तो केप यार्क प्रायद्वीप से लेकर साउथ में तस्मानिया तक है। ये काफ़ी लंबा पर्वत है।
और जो आपको मैंने बताया था कि ऑस्ट्रेलिया की जो सबसे ऊँचा शिखर है उसका नाम जो है कोसियुस्को, जिसकी ऊंचाई समुद्र तल से मैंने बताया था 2234 मीटर है, वो इसी पे स्थित है। अब दूसरा जो पर्वत श्रृंखला आती है उसका नाम डार्लिंग पर्वत श्रृंखला है। ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के साउथ वेस्ट भाग में फैला हुआ है। तीसरा है हेम्स हेमर्सले हेमर्सले श्रृंखला, ये पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पश्चिमी भाग में फैला हुआ है। अब हम मरुस्थल के बारे में बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया के, तो सबसे यहाँ पर जो मरुस्थल है वो है ग्रेट सैंडी डेजर्ट, ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में फैला हुआ है। दूसरा आता है ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, जो कि पश्चिमी और दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया में फैला हुआ है। मैप में आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। और जो तीसरा मरुस्थल है जिसका नाम है गिब्सन, गिब्सन मरुस्थल, जो कि पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में फैला हुआ है। अब बात आती है ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में। तो जो ग्रेट बैरियर रीफ है, हम ये वर्ल्ड में सबसे फेमस है, हम ऑलरेडी जानते हैं इसके बारे में कि ये मूँगे की चट्टान है। तो ऑस्ट्रेलिया का एक ये जो है ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट यानी कि क्वींसलैंड के तट के साथ साथ समुद्र में एक प्रवाल भित्ति यानी कि मूँगे की चट्टानों की बहुत बड़ी दीवार है, जिसे ग्रेट बैरियर रीफ कहा, रीफ कहते हैं। विश्व प्रसिद्ध इस प्रवाल भित्ति की जो लंबाई है वो 1900 किलोमीटर है और तट से अगर इसकी निकटतम दूरी देखेंगे तो वो 38 किलोमीटर आती है। हम जानते हैं कि जो कोरल रीफ जो है वो इतनी आसानी से समुद्र में नहीं बनती है, इसके लिए बहुत ही स्पेसिफिक कंडीशन होती है, यानी कि ये टेम्परेचर रेंज इम्पोर्टेंट होता है, उसमें सैलिनिटी इम्पोर्टेंट रहती है, इसकी स्पेसिफिक कंडीशन है और जहाँ पर ये स्पेसिफिक कंडीशन सेटिस्फाई होती है वहाँ पर ही ग्रेट बैरियर रीफ जो है बनती है। और ये उस ये एक्चुअली इसका ये इम्पोर्टेंस है कि ये बताती है कि वहाँ पर समुद्र की जो स्थिति है वो काफ़ी हेल्थी है, हेल्दी यानी वहाँ का जो इकोनॉमिक सिस्टम है वो काफ़ी बैलेंस है। तो इस टाइप से ये उस पर्टिकुलर लोके जगह की इकोनॉमिक कंडीशन की हमको जानकारी बताती है। तो थैंक यू वेरी मच, ये बेसिक था ऑस्ट्रेलिया के बारे में। Thank you.